हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। तो आज की वीडियो में UPSSSC PET का एग्ज़ाम 2022 अंकित भाटी सर का बुक है। तो यह पहला प्रश्न है, माउंट आबू स्थित मशहूर दिलवाड़ा मंदिर निम्नलिखित में से किस समुदाय का पवित्र तीर्थ स्थल है? किसका है? तो यह है जैन धर्म लोगों का है। पृथ्वीराज चौहान ने से विवाह किया था, वह उनके शत्रु जयचंद गहड़वाल की बेटी थी। तो किसकी बेटी थी? तो उसका नाम है जो है संयोग, संयोगिता नाम है। क्वेश्चन नंबर जो है तीसरा, चालुक्य वंश का सबसे महान शासक कौन था? चालुक्य वंश का सबसे महान शासक जो है पुलकेशियन द्वितीय था। पोलो या चौगन खेलते समय निम्नलिखित में से किस सुल्तान की मृत्यु हुई? तो किसकी मृत्यु हो गई? तो यह कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु हो गई थी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने दीन ए इलाही आरंभ किया था? तो यह है अकबर ने शुरू किया था। क्वेश्चन नंबर जो है छठवां, निम्नलिखित में से कौन उग्रपंथी नहीं थे? उग्रपंथी जो है नहीं थे, थे गोपाल कृष्ण गोखले। अगला प्रश्न है, अमृतसर संधि पर हस्ताक्षर कब किए गए? तो यह है हस्ताक्षर जो है कब किए गए हैं? तो यह 1809 में। सीमांत गांधी किसे कहा जाता है? सीमांत गांधी जो है खान अब्दुल गफर खान को कहा जाता है। निम्नलिखित में से किसने 1935 के अधिनियम के बारे में कहा था? एक कार जिसमें ब्रेक तो है पर इंजन नहीं है। किसने कहा था? यह है जवाहरलाल नेहरू ने। गणेश महोत्सव का प्रारंभ किसने किया था? तो ये लोकमान्य तिलक ने आरंभ किया था। यमुना नदी का उद्गम स्थान जो है कहाँ से है? तो यह है बंदरपूंछ से है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सबसे सूखा स्थान है? कौन सा सूखा स्थान सबसे है? लेह। ऑप्शन जो है सी। प्रश्न संख्या तेरह जो है, निम्नलिखित ये फर्स्ट सूची सेकंड सूची का मिलान करना है। तो एक खनिज संपदा खनन क्षेत्र है। तो पहला जो है कालाहांडी जो है किससे संबंधित है? तो ये है बॉक्साइट से है, वहाँ पर बॉक्साइट का खदान है। जावर जो है जस्ता व सीसा से है। कोलार जो है किसका खदान है? तो यह सोने का खदान है। मोसाबनी तांबा, मोसाबनी जो है तांबा, तो यह है दिया हुआ है। तो ऑप्शन जो है कौन सा है?
ऑप्शन जो है सी सही है। दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा मरुस्थल है। दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? तो यह है थार मरुस्थल जो है। निम्नलिखित नदियों में से कौन सी विषुवत रेखा को दो बार काटती है, पार करती है, काटती है? कौन सी नदी है? तो यह जायरे नदी है। मेक इन इंडिया पहल का शुभारंभ कब किया गया था? सितंबर 2014 को किया गया था। प्रश्न संख्या जो है, राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड की स्थापना कब की गई थी? नाबार्ड की स्थापना जो है उन्नीस सौ बयासी में। भारत के केंद्रीय बजट में रेल बजट का किस वर्ष विलय किया गया था? विलय कर दिया गया था तो यह है 2017 में। भारत में श्वेत क्रांति के जनक किसे कहा जाता है? श्वेत क्रांति के जनक दूध से है तो इसे किसे कहा जाता है? वर्गीज कुरियन को। राजकोषीय घाटा का अर्थ क्या है? तो यह सरकार के कुल राजस्व और कुल व्यय के बीच अंतर। प्रश्न संख्या जो है 21, भारतीय संविधान में अवशिष्ट शक्तियां का विचार संविधान से लिया गया है, कहा किस देश से लिया गया है? तो यह है कनाडा से लिया गया है। संविधान का कौन सा भाग संविधान संशोधन से संबंधित है? कौन सा भाग है? तो यह भाग 20 है। उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? उत्तर प्रदेश की मुख्यमंत्री सुचेता कृपलानी थी। ऑप्शन जो है डी दिया है। प्रश्न संख्या 24, राष्ट्रपति मंत्री मंत्री परिषद के सदस्य को कैसे बर्खास्त कर सकते हैं? तो यह प्रधानमंत्री की सिफारिश पर। भारतीय संविधान के अनुसार सरकार के कितने अंग हैं? सरकार के तो कि तीन अंग होते हैं, लोकसभा, राज्यसभा, राष्ट्रपति। तो अगला प्रश्न है, डायोप्टर निम्नलिखित में से किसकी एसआई इकाई है? एसआई जो है मात्रक है, किसकी है? तो यह लेंस की क्षमता की। प्रश्न संख्या जो सत्ताईस, यदि एक लोलक निर्वात में दोलन करता है तो इसकी समयावधि घटती है कि बढ़ती है, बताना है। तो यह अपरिवर्तित रहती है, कोई परिवर्तन नहीं होता है। निम्नलिखित में से बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम क्या है? बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम जो है पूछा है, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट होता है।
अगला प्रश्न है, निम्न नियासिन जो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स ग्रुप का एक विटामिन है की कमी से कौन सा रोग होता है? कौन सा रोग होता है? तो यह पेलाग्रा होता है, ऑप्शन जो है बी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही खाद्य श्रृंखला को दर्शाता है? खाद्य श्रृंखला को दर्शाता है कौन सा है? घास, पहले घास उगेगा तब उसके बाद कीट खाएंगे, फिर कीट को मेढक खाएंगे, मेढक को सांप खाएंगे, सांप को गरुड़ खाएंगे। तो ऑप्शन जो है बी सही है। अगला प्रश्न जो है, कवि का स्त्रीलिंग होता है, कवित्री होता है, कवित्री होता है, तो यह ऑप्शन जो है सी सही, कवित्री। पैर शब्द का समानार्थक नहीं है, तो यह नव होता है। कौन सा शब्द बिजली का पर्याय है? बिजली का जो है पर्यायवाची होता है, तो यह दामिनी होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में अशुद्ध वाक्य है, अशुद्ध वाक्य इसमें से छांटना है। एक गौतम ऋषि की पत्नी का नाम अहल्या था। इस कार्य में बहुत विलंब हो गया। रसगुल्ला बहुत स्वादिष्ट है। एक गुलाब की माला खरीद लेना, तो ऑप्शन जो है डी सही है। जो युद्ध में स्थिर है उसे कहते हैं, जो युद्ध में लगा स्थिर रहते हैं उसे क्या कहते हैं? युधिष्ठिर कहते हैं। ऑप्शन जो है सी सही है। जो यह पैंतीस प्रश्न जो है समाप्त हो गए हैं।